नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी रंग बिरंगी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। नई जानकारी तो है कि मैं कुछ दिन का ब्रेक ले रही हूँ और ब्रेक इसलिए ले रही हूँ कि बेटे के पास जा रही हूँ बेंगलोर। मैंने पिछले वीडियो में भी जब एक टैबलेट के ऊपर कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर वीडियो बनाया था तब ये कहा था कि बाहर जा रही हूँ। सो ये प्रश्न बहुत आप लोग के लिए भी होगा कि बाहर जाते हैं तो गार्डन का कैसे क्या। ठीक है, मैं बताती हूँ कि गार्डन का कैसे क्या। सबसे पहले तो ये कि चैनल चैनल पर वीडियो, चैनल बंद हो जाता है अगर लंबे समय के लिए आप जाओ तो आ, ये भी दिक्कत है ना, वीडियो कैसे देंगे। तो उसका तो उपाय मैंने ये सोचा है कि बाहर जा रही हूँ तो कुछ वीडियो मैंने शॉर्ट वीडियो बनाए हैं जो पर्टिकुलर किसी प्लांट के बारे में जानकारी है, जो आपके लिए बहुत उपयोगी भी रहेंगे। तो वो वीडियो आपको एज it is मिलते रहेंगे और मैंने उन्हें बनाकर और अभी से शेड्यूल कर दिया है, वो निश्चित समय पर अपने आप पब्लिश हो जाएंगे और आपको मिलेंगे। और तब तक मैं वहाँ जब पहुँचूँगी बेंगलोर तो वहाँ जो भी मैं नर्सरी घूमूंगी या जो भी मुझे जहाँ भी जाऊँगी तो कुछ ट्रैवल ब्लॉग और कुछ नए प्लांट्स जो कि दक्षिण भारत के होंगे निश्चित, वो आपको देखने को मिलेंगे। तो वीडियो चलते रहेंगे, चैनल चलता रहेगा, हम कनेक्ट रहेंगे वीडियोस के माध्यम से। अब छत का मैंने कैसे किया है वो भी बताऊं। तो पहली बात तो ये है कि हम अगर बागवानी करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम यात्रा नहीं करेंगे। सो बागवानी एक हॉबी है लेकिन जाना भी बहुत ज़रूरी है। तो पहली तो बात मैंने ये सोच ली है कि जो बचेगा सो ठीक है, जो नहीं बचेगा तो उसका मलाल नहीं करना। जिस पे किसी पर भी गार्डन की जिम्मेदारी देकर जाऊंगी उसका काम कम से कम हो, इसलिए सारी सब्जियों के ड्रम मैंने पहले ही खाली कर दिए। और वहाँ कुछ ऐसे प्लांट जो साल भर चलने वाले पेरिनियल प्लांट हैं उनको मैंने रखा है और उनको एक जगह इकट्ठे करके रखा है ताकि पानी डालने वाले को बिल्कुल भी असुविधा ना हो। मैंने अपनी मेड को बोला है और मुझे विश्वास है कि वो डालेगी और साथ में बिटिया तो है ही, तो बिटिया भी डालेगी। सो ऐसा भी नहीं कि कुछ मर ही जाएगा, लेकिन हाँ अगर आप पूरी सब्जियां उगाना चाहते हैं, फसल लेना चाहते हैं तो वो मेड या बिटिया के थ्रू नहीं हो पाएगा। सो मैंने इस सीज़न की सब्जियां ड्रॉप कर दी। वैसे भी मैं गर्मियों में सब्जियां कम उगाती हूँ। सो जो बेलें आधी अधूरी चल रही हैं वो भगवान भरोसे चलेंगी, फल गई तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, बायोमास तो देकर ही जाएंगे, मिट्टी के ऊपर ही ये पत्ते सूखे रहेंगे। लेकिन जो मेरे अडेनियम के प्लांट्स हैं, कुछ ग्राफ्टेड अडेनियम है, कुछ फ्रूट प्लांट हैं, वो यकीनन बच्चे देखेंगे, बिटिया देखेगी और बाई देखेगी। सो ये नहीं है कि बगीचा खत्म हो जाएगा, लेकिन हाँ कुछ सिकुड़ जाएगा और अस्त व्यस्त तो होगा। सो जब मैं लौटूंगी तब मैं बढ़िया एक मज़दूर लगाऊंगी, पूरा फिर से सफाई करवाऊंगी और नए लुक में आपको फिर से बगीचा दिखाऊंगी। तो ये जो हरी भरी छत है, ये रंग बिरंगी छत है, इस पर हम आज मिल रहे हैं और इससे कुछ दिन का ब्रेक रहेगा, लेकिन जो रिकॉर्डेड वीडियो है वो आपको पक्का मिलेंगे।
और हम बातचीत के ज़रिए एक दूसरे से संपर्क में रहेंगे। ये एक न्यूज़ थी जो मुझे आपको देनी थी और मुझे पता है कि यात्रा एक गार्डनर गार्डनर के लिए यात्रा करना बहुत मुश्किल होता है। ये छोटे छोटे एडेनियम है, इनकी बहुत चिंता है क्योंकि इनको अगर एक दिन भी पानी नहीं मिला तो ये मर भी सकते हैं। तो वही मैं कह रही हूँ कि देखा जाएगा जो होगा, अब जो होगा सो देखेंगे। और आज के वीडियो में बस इतनी सी ही न्यूज़, और अभी आप देखेंगे मेरे रिकॉर्डेड वीडियो और फिर उसके बाद हम मिलेंगे कुछ बैंगलोर के वीडियोस के साथ। तो तब तक के लिए नमस्कार।